ये सिर्फ ना नहीं से राजनीती में क्या सीjskा आपने अपने पहले परफेशन से क्या सीक्वा और मैंने अपने पहले हुआ प्रोफेशन से एक ही चीज सीखी थी सीक्वास कई काम वे सामने की पीट पीछे काय लड़ते हैं और पिछले पंदरा दिन में जिस तरीके से मेरे उपर आरोप लगाए गए आम आदमी पार्टी के द्वारा कभी मेरा नॉमिनेशन कैंसल करने की कोशिश करी गई कभी मेरे अगेस्ट F.I.R. दर्श कराई कभी बोला कि मैं 240 दिन देश से भार रहूँगा फिर कभी बोला कि मैं डिबेट से डर गया मैं इस मंच से एक चीज कहना चाहता हूँ कि जो व्यक्ति पाकिस्तान से नहीं डरा वो इनकी डिबेट से क्या डरेगा फिर हमारे चीफ मिलिस्टर ने बोला कि जो अभी हाली में उनके साथ हुआ है कि वो भारतिय जंता पाटी ने कराया और मैं इस मंच से उनको ये कहना चाहता हूँ कि वो अभी इतने बड़े नेता बने नहीं है कि भारतिय जंता पाटी को उनके बारे में सोचने की जुरूत पड़ेगी हर चीज में पिछले साड़े-चार साल में अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए सिरफ भारतियों जनता पार्टी को ब्लेम किया गया इतने बड़े बड़े सपने दिखाए गए दिल्ली वासियों को साड़े चार साल पहले कि हम दिल्ली को लंडन बनाएंगे पारिस बनाएंगे और पता नहीं क्या-क्या बनाएंगे लेकिन मैं आपको यहाँ पर आश्वासन देता हूँ कि हम दिल्ली को ना लंडन ना पारिस हम दिल्ली को दिल्ली बनाएंगे एक ऐसी दिल्ली, जहापर हम सब खुशी से रह सकें, जहापर हम साफ हवा में सांस ले सकें, साफ पानी पी सकें, महिलाओं के लिए सुरक्षा हो, जहापर महिलाएं, सुरक्षित फील करें, हम कोई भी जूटे सपने नहीं दिखाएंगे. मैं भारतिय जनता पार्टी में इसलिए आया, हमारे प्रधान मंतरी, जिसे प्रभावित होकर, जिस तरीके से उनका सपना इस देश को सूपर पावर बनाने का, जिस तरीके से उन्होंने, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो चायना हो, उनकी आखों में आखे डालके, भावित होकर, ये देश एक ऐसे मोड पर खड़ा है, जा पर आपको एक स्ट्रॉंग लीडर, एक स्ट्रॉंग लीडर्शिप की जरूत है, और वो ही हमारे प्रधान मंतरी जी ने पिछले पांच साल में किया, मैं भारतिय जनता पार्टी में इसलिए आया, क्योंकि जो हमा से धन्यवाद, जैहिन, जै भारत